Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज फिर से मैं एक हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ और ये बहुत ही हेल्दी है और हेल्दी चीज़ों को अपने रोज़ के रूटीन में थोड़ा ही सही लेकिन ज़रूर शामिल करना चाहिए ताकि हम सभी हेल्दी रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दें, लेकिन इस मामले में आप बहुत ही कंजूस हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अगर पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए फिर देखते हैं कि आज मैं क्या बना रही हूँ। तो ये है अलसी। पैन को मैंने गरम कर दिया है और अलसी को भूनेंगे। अलसी को मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनना है। और ये कैसे भून गया है कंप्लीट इसे देखने के लिए अगर नहीं पता चल रहा है देखकर तो आप इसके दो दाने को मुंह पर रखकर देखेंगे तो इसका स्वाद बहुत ही सौंधा सौंधा सा आएगा, तब समझ जाइएगा कि ये भून गया है। तो जिन लोगों के पास लड्डू बनाने के लिए टाइम नहीं है वो पराठा बना सकते हैं और ख़ुद भी नाश्ता में खा सकते हैं, अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, साथ ही लंच में भी पैक कर के दे सकते हैं। तो ये भुन गया है और अब इसे ठंडा करके पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाउडर बना लिए हैं और थोड़े से मैं पराठे के लिए रख रही हूँ ताकि आपको भी दिखा सकूँ कि पराठा कैसे बनता है और बाकी के मैं लड्डू बनाऊँगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आटा ले लिया, यह गेहूँ का आटा है, इसमें मैंने कुछ भी ऐसा चीज़ नहीं डाला है, ना ही रिफाइंड ना ही नमक, कुछ भी नहीं। सिंपल सा इसे रोज़ के रोटी के जैसा इसे गूंद लेना है, बिल्कुल सॉफ्ट सा डो एकदम गूंदना है। जितना सॉफ्ट आटा रहेगा इसके अंदर स्टफिंग उतनी अच्छी से हो सकेगी और रोटी बेलने में फटेगा नहीं, इस बात का आप ध्यान रखें। इसलिए आटे को बहुत ही सॉफ्ट लगाना है। तो ये देखिए आटा सॉफ्ट मैंने लगा लिया है और अब चलिए आगे की देखते हैं क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने ये जो पिसी हुई अलसी है इसमें गुड़ लिया है मैंने और इसे बिल्कुल बारीक चाकू की मदद से काट कर इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं और अगर आप गुड़ नहीं पसंद कर सक करते हैं तो आप इसे चीनी के साथ भी बना सकते हैं, नमक के साथ भी बना सकते हैं, नहीं तो आप इसे डेली ऐसे भी एक से डेढ़ चम्मच खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है और इसे खाना चाहिए डेली। तो यहाँ पे देखिए मैं पराठे के लिए चार पेड़े बनाकर ले ली हूँ और अब इसके अंदर स्टफिंग हम लोग डालेंगे। तो पहले इसके ऊपर सूखा आटा मैंने डस्ट कर लिया है और अब इसे एक कटोरी के जैसा बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अलसी में बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं, फोलिक एसिड, ओमेगा फैट थ्री और रिच फाइबर इसमें पाए जाते हैं और भी बहुत सारे विटामिन्स इसमें पाए जाते हैं जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। और हम सभी सेहतमंद रहें इसलिए थोड़ी थोड़ी सी सेहतमंद चीज़ें खानी चाहिए, रोज़ डेली के रूटीन में इसे शामिल करें। तो ये देखिए मैंने कटोरी बनाया और उसके अंदर स्टफिंग को डाला, ये अलसी वाली, और अब इसे हल्के हाथों से बेलेंगे, लेकिन पहले थोड़ा सा सूखा आटा लगा ले ज़रूर, क्योंकि ये रैक पे चिपक सकता है। तो अब इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये बिला गया है, इसे हमने बहुत अच्छे से बेल लिया है और कहीं से भी ये नहीं फटा है। लेकिन कहीं से भी अगर लगे कि थोड़ा बहुत इसमें लग रहा है तो आप सूखा आटा लेकर के और हाथों की मदद से उसे थोड़ा सा सेट कर दें। तो ये देखिए थोड़ा सा बीच में एकदम हल्का सा होल जैसा लग रहा था तो मैं इसे सूखा आटा लगाकर इसे थोड़ा सा हल्का हल्का सा चिपका देंगे। क्योंकि जब बनाएँगे ना तो इसके बीच से वो जो गुड़ हमने डाला है ना वो मेल्ट होकर के बाहर आने लगेगा। तो वो जब जल जाएगा ना तो स्वाद उसका थोड़ा सा कड़वा हो जाएगा। तो इसलिए बेलते वक्त इन बातों को ध्यान रखना है। तो देखिए पैन गरम हो गया है और अब इसमें पराठे को डाल के सेकेंगे। मैंने चारों पराठों को बेल लिया है और अब एक साथ इसे सेक लेंगे। तो देखिए मैंने पहले एक पराठे को डाला है और अब इसे सेकेंगे। पहले एक साइड इसे हल्का सेकेंगे, उसके बाद फिर दूसरी साइड पलट कर सेकेंगे, जैसे रोटी बनाते हैं। तो आप इसे बच्चों को बड़े ही अच्छे से लंच में जब देंगे ना तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि आपने किस चीज़ की स्टफिंग वाली पराठे उन्हें दी है। उन्हें बहुत ही अच्छा स्वाद लगेगा और वो झट से खा लेंगे। तो ये देखिए पीछे की साइड से भी ये सिक चुका है और ऊपर की साइड मैंने हल्का ही सेका है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ घी और अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। ये गर्मा गर्म बहुत ही अच्छा लगता है और सबसे बड़ी बात है कि ये ख़राब नहीं होता जल्दी। आप इसे बनाकर कहीं भी सफ़र में आप जा रहे हो ना तो आप इसे लेकर जाएँगे तो दो से तीन दिन तक तो ये ख़राब होगा ही नहीं। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं चाय के साथ, बहुत ही मज़ेदार लगता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो ये देखिए ये सिक चुका है और अब इसे निकाल लेंगे और बाकी के पराठे भी इसी तरह से मैं सेक लूँगी। इसे अच्छे से दबा दबा कर सेक लेंगे। तो देखिए बहुत अच्छा सा पराठा सिक गया है और ये फूल भी चुके हैं, तो अब इसे निकाल लेंगे। तो चलिए पराठा बन गया है। इस तरह से मैं सारे पराठे को बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने पराठे बना लिए हैं और कट करके भी मैं दिखा रही हूँ कितना अच्छा लग रहा है, तो आप ज़रूर बनाएं। Thank you, bye bye.